उदैपूर जैन मंदिर में चोरी मामले में घटना इस्तल का अतिरिक पुलिस अधिक शक ने निरिक्षिन किया गंज पासोदा राजा आदिते की नगरी में उदैपूर विगत एक महा से चर्चाओं में बनी हुई है विगत सप्ता उदैपूर के सेकड़ो वर्ष पुरा ने अतिन प्राचीन जैन मंदिर में एक चोर ने हाथ साफ कर दिया और चोरी की घटना को अंजाम दिया जिसके बाद जैन समाज में इस घटना को लेकर बड़ा अक्रोश था इसी तारतम में में जिले के अतिरिक पुरिस अधिक शक संजर साहू ने गटना इस तरिक उदैपूर जैन मंदिर का निरक्षन किया गंज बासुदा से मुकेश चतुरवेदी की रिपोर्ट आठ दिन पहले जो चोरी हुई है सबसे पहले वह बहुत संसनी खेज है और एक ग्रणित काम है मंदिर जैसे पवित्र स्थान पर चोरी होना और उसके लिए आज मेरे द्वारा और वरिष्ट अधिकारियों द्वारा गटना इसल का निरीक्षन किया गया वहाँ पर देखा गया कि किस प्रकार से चोरी हो सकती है क्या क्या समभाव नाए है और हम निश्चे तौर पर जल्दी प्रयास करेंगे ताकि इस समाज में भी एक अच्छा मैसे जाए और जो लोग भी इस प्रकार की घणतकारे करते हैं उनको हम जल से जल पकड़ने की इसके कई सारे कारण होते हैं कि जो एक कभी-कभी संगठे गरो काम करता है कभी-कभी वो किसी दूसरे स्टेट चले जाते हैं तब वहाँ पर टीम भीजने में वहां से फिर उनकी लोकेशन प्राप्त करने में कभी-कभी इतने शातिर होते हैं कि फोन भी नहीं रखते हैं इस्तिति में जो एविडेंस है वह नहीं मिल पाते हैं लेंगे तब भी हम निरंतर प्रयास करते हैं और पुरानी चोडियां भी है उनको भी निकालने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे अबी तक की जाच में क्या पाया है दिनांग 19 और 20 तारीक की दर्म्यानी रात में उदैपुर में एक जैन मंदिर है वहाँ पर ताला तोड़कर के और अंदर से एक चान्दी का शत्र और एक श्रीयंत्र और उसके साथ में कुछ समगरी और गई है चोरी इसमें थाना गंजब जो चोर हैं वो पर्टिकुलर ऐसा लगता है कि मंदिर चोरी में ही जो इन्वाल्ड कुछ करके चोर रहते हैं संभवत उन्हीं के द्वारा ये चोरी की गई है आज मैंने और स्ट्रुपी साब ने घटनस्तर का विजिट किया है मंदिर जो है काफी पुराना है और अबंड जो भी हमारे आके आसपास के थाना शेत्र के जो में नकबजन है और मंदिर चोरी में लिफ्ट पिछले तीन साल में जितने भी लोगों से पूश्टाच की जा रही है और आशा है कि बड़ी जल्दी ही हम इस चोरी का खुलासा करेंगे अबी तो अभी जाज जारी है और जो पिछली चोरी में एक संधही बंद हुआ था वो तो भी जेल में है और इसके लावा उसके साथी दारान वगएरा उनके संबंद में अभी जानकारी उठाई जा रही है और बड़ी जल्दी इसका खुलासा होगा एक चोटा सुवालो चावल का एक ट्रप पकड़ा गया था सर गजबासॉदा सेटी था ने सुत्रों की जानकारी की मताविक अबी तक के इसके पहले वी एक ट्रप पकड़ा गया था वो कंट्रोल के चावल होते है उस पर सर कोई भी कारवाई नहीं गीए इसमें हमारे दौरा रिटन में SDM गंजबासोदा को लेटर भेजा गया था SDM गंजबासोदा की तरफ से सहायक खाद अधिकारी भी आई हुए थे और उन्होंने इसको जांच में लिया है कि यह वाकई में गहूं जो पीडियेस का है चावल जो पीडियेस का है अथवा नहीं है इसकी जांच SDM सहाब की टीम के दोरह की जा रही है जांच रिपोट आने के बाद इसके करवई की जाई है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब तरें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले